इसी आई ने फूका चुनावी बिगुल कौन जीतेगा 24 का रण किसकी गारंटी आएगी काम देश की जनता ही हर राजनीतिक पाटी का समाधार मतदाता के लिए खास देश संस्कृती समाध स्वभिमार देश भर में आगामी लोगसभाज चुनाव 2024 की तारीखों का अलान कर दिया गया है नए दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया की प्रिस कॉन्फरेंस में कई बड़ी बाते कही गई 543 लोगसभा सीटों के लिए आने वाला आमचुनाव साथ फेज में होगा पहले फेज की वोटिंग 19 अप्रेल को और आखरे फेज की वोटिंग 1 जून को होगी 4 जून को नतीज़े आएंगे वोटिंग से लेकर नतीज़े आने तक का समय कुल 46 दिन का है सुन्ये प्रिस कॉन्फरेंस की अध्यक्षता कर चीफ एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया राचीप कुमार ने खास बात क्या कही ऐसलिए डियूही लग सभी के विवन इन समय औपकल्स वा एले date of poll would be 19th of April इसमें phase 1 का schedule एक दिन से हमें दो बार करना पड़ रहा है फिर बिहार के लिए वहाँ एक festival है तो notification की date सेम है लेकिन बस last date of withdrawal हमें इस मार्च की जगा 2 अपरेल सिर्फ बिहार की first phase के लिए करनी पड़ रही है चुकि वहाँ त्योहार है और 19 अपरेल को यहां वोटिंग होगी और पूरी कंट्री में चार जून को काउंटिंग होगी आगे CEC ने कहा एक बर फिर भारतिय मिलकर अपनी एक्छा को जाहिड करेंगे यह एतिहासिक मौका है दुनिया के सबसे बड़े और सबसे जीवन्त लोकतंत्र की रूप में भारत पर सभी का ध्यान केंद्रित रहता है देश के सभी हिस्से इसमें शामिल होते ही चुनाव का पर्व देश का गर्व है इसे आयद्वारा चुनावे बिगुल्फू के जाने पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने एक्सपर अपनी प्रतिक्रिया साज़ा करते हुए लिखा लोकतंत्र की सबसे बड़े महा पर् है तो शासन और जनसेवा के अपने ट्रैक रकॉर्ड के अधार पर हम जनता जनार्दन के बीच जाएंगे मुझे पूरा विश्वास है कि 140 करोड परिवार जनों और 96 करोड से अथिक मद्दाताओं का भरपूर्स नहीं और आशिरवाद हमें लगातार तीसरी बार मिलेगा अपनी प्रेस कॉंफरेंस के दोरान C.E.C. ने कुछ और जरूरी बाते साचा की जिन में पहली ये है कि लोकसभा के साथ चार राज्यों आंधर प्रदेश, ओडिशा, अरुनाचल प्रदेश और सिक्किम में विधान सभाज चुनाओं की तारीखे भी जारी कर दी गई है दूसरी बात ये है कि जो C.E.C. ने E.C.I. उपलबधियों के बारे में बताई, 97 करोर वोटर है, 10.5 लाख पोलिंग स्टेशन, 1.5 करोर पोलिंग अपसर, 55 लाख EVM, 4 लाख विकल, 400 से जाधा असेंबली इलेक्शन हम कर चुके हैं, 16-16 प्रेसिडेंशियल और 22 प्रेसिड हैते हुए C.E.C. ने आगे कहा कि पिछले सवा साल के भीतर 11 एलेक्शन हुए हैं, सभी शांति पून तरीके से हुए हैं, कोट के टिपडियां कम हुई है, फेक न्यूज पर एक्शन लेने का तरीका बहुत मजबूत हुआ है, पिछले दो साल में हमने इसे और मजबूत कि हैं, हम कहां पहुचना चाहते हैं, ये भी आपको दिखाएंगे, फर्स टाइम वोटर्स के बारे में बात करते हुए C.E.C. ने कहा कि 96.8 करोर एलेक्शन है, 49.7 करोर मेल, 47 करोर फीमिल है, 1.82 करोर फर्स टाइम वोटर्स है, 18-29 साल के 19.74 करोर वोटर्स है, C.E.C. ने कहा ये सभी अपना फ्यूचर खुद तै करेंगे, 84.4 लाख लोग दिव्यांग है और वोट डालेंगे, 82 लाख लोग 85 साल से उपर है, 2.18,100 से जादा के उम्र के हैं, 48,000 ट्रांस्चेंडर्स हैं, पुरुश और महिला के वीच वोटिंग अनुपात पर बात करते हुए, आई है, 5 लाख से जादा लोग 1 अपरेल से पहले वोटर बन जाएंगे, चुनाओ को साकुशल ढंक से अंतिम पड़ा तो पहुचाने के संदर्व में, Election Commission of India के तरब से कुछ बड़ी ही अच्छी बाते बताई, जो आपको भी सुननी चाहिए, आपने खास तौर पर देखा होगा कि चुनाओ के दौरान जगड़े जादा बढ़ चाते हैं, ऐसे में जो E.C.I. के तरब से संदेश दिया गया है, वो ये है कि हम हिंसा मुक्त चुनाओ देना चाहते हैं, बापु ने कहा था कि मैं हिंसा का विरोध करता हूँ, क्योंकि उससे मिला समाधान कम वक्त के लिए होता है, नफरत हमेशा के लिए होती है, आगे C.E.C. ने भारती कभी बशीर बद्र साहब का शेर पढ़ते हुए कहा, कि मैं राजनितिक दलों से अपील करता हूँ, कि डेकरों मैंटेन रखें, अपनी स्पीच में निजी हमले ना करें, बशीर बद्र का शेर पढ़ते हुए राजिप कुमार बोले, दुश्मनी जम कर करो, लेकिन ये गुन्जाइश रहे, जब कभी हम दोस्त हो जाएं, तो शर्मन्दा नहों, वक्त की नजाकत को परक्ते हुए C.E.C. एक बात और बोले, कि आजकल जल्दी जल्दी दोस्त बनने और जल्दी जल्दी दुश्मन बनने की प्रकिरिया चल रही है, ब्यूरो रिपोर्ट, पंजाब के स्री टीवी